स्वागत है। जिंदा हैं तानाशाह Kim Jong-un, जो कि दक्षिण कोरिया के एक चीफ लीडर है, चीफ है, डिटेक्टर आप कह सकते हैं तानाशाह, ठीक है। वो जिंदा हैं। कुछ दिनों से अफवाहें चल रही थी कि वो तेरह अप्रैल के बाद नहीं दिखे। उनके दादाजी की एक स्पेशल कार्यक्रम था, उसमें भी नज़र नहीं आए, तो कयास लगाए जा रहे थे कि उनकी मृत्यु हो चुकी है, क्योंकि उनका ऑपरेशन हुआ था, हृदय का कुछ विशेष बीमारी है उनके कार्डियक में, तो उसका ऑपरेशन हुआ था। उसके बाद बताया गया कि कोमा में चले गए हैं, कई अफवाहें उड़ी, लेकिन अब सब कुछ साफ साफ बताया जा रहा है। क्या है पूरा माजरा सब मैं बताऊंगा, ठीक है। उत्तर कोरिया यानी North Korea के नेता Kim Jong-un जिंदा हैं और ठीक हैं। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति मून जे इन के शीर्ष सुरक्षा सलाहकार ने किम के स्वास्थ्य को लेकर अफवाहों के बीच दावा किया कि Kim Jong-un एक बड़े कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए। जैसे कि मैंने बताया कि उनके दादा जी की एक बड़ा कार्यक्रम था, उसमें वो शामिल नहीं हुए थे, तभी से कयास अफवाहें फैल गई कि उनके स्वास्थ्य को लेकर, और कई अफवाहें ये भी थीं कि उनकी मृत्यु हो चुकी है और सोशल मीडिया पर उनके दावेदार, उत्तराधिकारी जैसी अफवाहें चलने लगी, ठीक है। अ, फिर क्या हुआ, फिर मून के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार विशेषज्ञ मून चुंग इन ने C N N news channel को रविवार को अपने इंटरव्यू में बताया कि Kim Jong-un जीवित हैं और ठीक भी हैं। तेरह अप्रैल से किम वानसेन में रह रहे हैं, ठीक है। एक रिजॉर्ट जो कि देश के पूर्व रिजॉर्ट शहर है, जो देश के उत्तर कोरिया के पूर्व में स्थित है, और अभी तक किसी भी तरह की संदिग्ध गतिविधियां देखने को नहीं मिली हैं। लेकिन सोमवार को रोडोंग सिनमन अखबार में बताया गया कि किम ने वोनसन कलमा तटीय परियोजना के लिए कर्मचारियों को धन्यवाद दिया है, जो कि एक बड़े लंबे समय के बाद एक पहली जानकारी उनके संबंधित आई है। अमेरिका के थिंक टैंक अड़तीस नॉर्थ ने कुछ सैटेलाइट तस्वीरों की समीक्षा की, जिसमें वानसेन में पिछले एक हफ्ते से ट्रेन दिखाई दी थी, जो संभवतः ये जान बताती है कि वानसेन में Kim Jong-un हैं एक रिजॉर्ट में, ठीक है। तो अफवाहें थी काफ़ी ज़्यादा, जो बताना बहुत ज़रूरी था कि वो तानाशाह अभी जीवित हैं Kim Jong-un. और जो भी अफवाहें निकल के आ रही थी, मैंने वीडियो भी बनाया था कि इस तरह की कोई अफवाह नहीं है कि वो ख़त्म हो गए हैं। ठीक है, अभी जीवित हैं। फ़िलहाल अगला वीडियो में जो डालूँगा वो होगा इनके उत्तराधिकारी, कौन-कौन से उत्तराधिकारी हो सकते हैं इनके बेटे और बहन के अलावा। ठीक है, कमेंट कीजिएगा कि कैसा लगा वीडियो और लाइक ज़रूर कीजिएगा।